नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में और मैं हूं आपके साथ श्रुति। भारतीय जनता पार्टी के नेता kapil mishra के खिलाफ हाल ही में रविवार और सोमवार को हिंसा भड़काने के आरोप में दो मामले दर्ज किए गए हैं। जी हाँ, बता दें आपको कि एक शिकायत आम आदमी पार्टी की कोऑपरेटर रेशमा नदीम और दूसरी हसीब उल हसन ने दर्ज कराई है। दर्ज शिकायतों में कहा गया है कि विरोध के दौरान मिश्रा ने अपने भड़काऊ भाषणों से लोगों को भड़काया, जिससे अराजकता फैल गई। बहरहाल, अ, मिश्रा के खिलाफ अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है। दूसरी ओर delhi police की एक विशा-, विशेष शाखा की रिपोर्ट में कहा गया है कि चांद बाग मजार में हिंसा में लिप्त और पुलिस पर गोलियां दागने वाले प्रदर्शनकारियों का संबंध पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी कि pfi से है। इसमें pfi के shaheen bagh निवासी एक वरिष्ठ अधिकारी के नाम का भी उल्लेख किया गया है। उत्तर प्रदेश में विभिन्न हिंसक घटनाओं में pfi के प्रमुख अधिकारियों के खिलाफ पहले कई मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं उत्तर पूर्वी दिल्ली में हिंसक घटनाओं में मरने वालों की संख्या बढ़कर सात हो गई है। संशोधित नागरिकता कानून को लेकर हाल ही में हुई हिंसा में जान गंवाने वाले सात लोगों में delhi police के हेड कांस्टेबल रतनलाल शामिल हैं। अधिकारियों ने बताया कि सोमवार तक हिंसा में जान गंवाने वालों की संख्या चार थी। मंगलवार को यह संख्या बढ़कर सात हो गई है। इसके अलावा दिल्ली मेट्रो की पिंक लाइन के पांच स्टेशन मंगलवार को लगातार दूसरे दिन बंद हैं। इन स्टेशनों को उत्तर पूर्वी दिल्ली के इलाकों में भड़की हिंसा के मद्देनजर बंद किया गया है। दिल्ली मेट्रो रेल निगम डीएमआरसी ने ट्वीट किया, जाफराबाद, मौजपुर, बाबरपुर, गोकुलपुरी, जौहरी एंक्लेव और शिव विहार मेट्रो स्टेशन बंद है। ट्रेनें वेलकम मेट्रो स्टेशन से आगे नहीं जाएंगी। CAA के विरोधियों और समर्थकों के बीच हिंसक झड़पों के चलते जाफराबाद और मौजपुर बाबरपुर मेट्रो स्टेशन रविवार को बंद किए गए थे, लेकिन बाकी तीन स्टेशनों, अ, सोमवार को बंद किए गए थे। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने मंगलवार को दूसरी उच्च, उच्च स्तर की बैठक बुलाई है। इससे पहले बीती रात उत्तर पूर्वी दिल्ली में कुछ हिस्से में हुई हिंसा के राष्ट्रीय, अ, हिंसा के बाद राष्ट्रीय राजधानी में हालात की समीक्षा की गई। अधिकारियों ने हाल ही में यह जानकारी देते हुए बताया कि बैठक शाह के अहमदाबाद से लौटने के बाद सोमवार की रात हुई। शाह अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump के namaste trump कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए वहां गए हुए थे। बताते चले आपको कि जिस तरह से ये विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं तो वही kapil mishra समर्थन में भी, अ, सड़कों पर उतरे थे। वही बता दें आपको कि जिस तरह से kapil mishra ने अपने भाषण में जो बातें कही थी, जब बताते चले आपको कि उन्होंने जिस तरह से यहाँ पर धमकी देते हुए कहा था कि तीन दिन के अंदर अगर सड़क खाली नहीं करवाया गया तो हम आपकी यानी कि पुलिस की भी नहीं सुनेंगे। जी हाँ, बता दें आपको इन सब मामले में उन पर एक तरह से गाज सी गिर गई है और जिस तरह से उन पर शिकायत दर्ज कराई गई है, बता दें आपको कि इस पर कार्रवाई क्या होगी देखना होगा। बता दें आपको कि जहां पर CAA के विरोध में लोग सड़कों पर उतर रहे हैं तो समर्थन में भी लोग उतर रहे हैं। भाजपा सरकार का कहना है कि नागरिकता संशोधन कानून किसी की नागरिकता छीन, छीनने के लिए नहीं बल्कि नागरिकता देने के लिए है। अब इस बात पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने सुझाव देना भी ना भूलें। आपके सुझाव काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।